सो, इसी के साथ साल दो हज़ार तेईस खत्म हो चुका है एंड किस तरीके से एंड हुआ, एक थ्रिलर गेम के साथ एंड हुआ। तमिल थलावास की टीम जीता हुआ मैच हार गई। बेंगलुरु बुल्स की टीम ने तमिल थलावास को एक पॉइंट से हरा दिया। एंड इस वीडियो में आपको pro kabaddi दो हज़ार चौबीस का नया पॉइंट्स टेबल बताने वाला हूँ। टोटल पचास मैचेस कंप्लीट होने के बाद एंड आप सभी को मेरी तरफ से जितने भी कबड्डी के फैंस है नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं एंड उम्मीद करते हैं कि दो हज़ार चौबीस आपका बहुत अच्छा जाए। एंड uh, कौन सी टीम अभी पॉइंट्स टेबल में अच्छे पोजीशन पे, कौन सी टीम बुरे पोजीशन पे, आइए शुरुआत करते हैं नंबर बारह के साथ। तो नंबर बारह पे अभी पवन सहरावत की तेलुगु टाइटंस की टीम है। तेलुगु टाइटंस की टीम ने आठ मैचेस खेले जिसमें से एक मैच जीती है, सात मैच हारी है, आठ अंकों के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे माइनस सेवेंटी फाइव का चल रहा है। एंड तेलुगु टाइटंस की टीम आ, आ, साल के पहले दिन में एक्शन में देखने को मिल जाएगी। किस टीम के अगेंस्ट होगा? पुनेरी पलटन के अगेंस्ट होने वाला है। नंबर ग्यारह की बात की जाए तो नंबर ग्यारह पे आ, अभी तमिल थलावास की टीम है। तमिल थलावास की टीम ने नौ मैचेस खेले जिसमें से दो मैच जीती है, सात मैच हारी है, तेरह अंकों के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे माइनस फोर्टी एट का हो चुका है। एंड तमिल थलावास की टीम नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी पुनेरी पलटन के अगेंस्ट। नंबर दस की बात की जाए तो नंबर दस पे अभी यूपी योद्धास की टीम है। यूपी योद्धास की टीम ने नौ मैचेस खेले जिसमें से तीन मैच जीती है, पांच मैच हारी है, एक मैच टाई गया है बीस अंकों के साथ। इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस सिक्स का चल रहा है। एंड प्रदीप नरवाल के यूपी योद्धास भिड़ेगी उन्हीं के फॉर्मर टीम पटना पायरेट्स के खिलाफ। नंबर नौ की बात की जाए तो नंबर नौ पे बंगाल वॉरियर्स की टीम है। बंगाल वॉरियर्स की टीम ने नौ मैचेस खेले जिसमें से तीन मैच जीती है, चार मैच हारी है, दो मैचेस टाई गए बाईस अंकों के साथ। इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे माइनस ट्वेंटी का चल रहा है। एंड बंगाल वॉरियर्स की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट। नंबर आठ की बात की जाए तो नंबर आठ पे पटना पायरेट्स की टीम है। पटना पायरेट्स की टीम ने आठ मैचेस खेले जिसमें से चार मैच जीती है, चार मैच हारी है बाईस अंकों के साथ। इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस ट्वेल्व का चल रहा है। एंड पटना पायरेट्स की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी यूपी योद्धास के अगेंस्ट, वो भी आज के दिन। नंबर सात की बात की जाए तो नंबर सात पे अब आ चुकी है बेंगलुरु बुल्स की टीम। बेंगलुरु बुल्स की टीम ने दस मैचेस खेल लिए जिसमें से चार मैच जीती है, छह मैच हारी है पच्चीस अंकों के साथ। इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे माइनस थर्टी सेवन का चल रहा है। एंड बेंगलुरु बुल्स की टीम अब अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी यू मुंबा के अगेंस्ट। अब यहाँ पे टॉप सिक्स टीम्स की तरफ बढ़े, मैं आपको बता दूं नंबर छह पे नवीन कुमार की दबंग दिल्ली की टीम है। एंड क्या नवीन कुमार अगले मैच में खेलेंगे कि नहीं, अच्छी अपडेट निकल के आ रही है कि नवीन कुमार अब फिट है एंड अगले मैच के लिए मोस्ट प्रोबेबली फिट हो गए एंड सिलेक्शन के लिए आगे रहेंगे एंड खेल सकते हैं अगला मुकाबला। एंड ये जो भी अपडेट्स आते हैं pro kabaddi के, सबसे पहले आपको टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएगा। ऐसे ही pro kabaddi के हर एक अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे आपको पीकेएल के हर एक अपडेट एंड साथ ही साथ जो भी मैच के कवरेज होते हैं, कौन से खिलाड़ी ने सुपर टेन स्कोर किया, हाईफाई स्कोर किया, सब कुछ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो टेलीग्राम पे जाके आप at the rate sports news seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। नंबर छह की तरफ बढ़े तो नंबर छह पे दबंग दिल्ली की टीम है। दबंग दिल्ली की टीम ने आठ मैचेस खेले, जिसमें से चार मैच जीती है, तीन मैच हारी है, एक मैच टाई गया है। पच्चीस पॉइंट्स के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस सेवनटीन का चल रहा है। एंड दबंग दिल्ली की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट। नंबर पांच की बात की जाए तो नंबर पांच पे हरियाणा स्टीलर्स की टीम आ चुकी है। हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने आठ मैचेस खेले, जिसमें से पांच मैच जीती है, तीन मैच हारी है, छब्बीस अंकों के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे माइनस सिक्सटीन का चल रहा है। एंड हरियाणा स्टीलर्स की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी जयपुर पिंक पैंथर्स के अगेंस्ट। नंबर चार की बात की जाए तो नंबर चार पे यू मुंबा की टीम है। यू मुंबा की टीम ने सात मैच खेले, जिसमें से पांच मैच जीती है, दो मैच हारी है, छब्बीस अंकों के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फाइव का चल रहा है। एंड you Mumba का जो नेक्स्ट मुकाबला होगा अब यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट होने वाला है। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम है। जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम ने आठ मैचेस खेले, जिसमें से चार मैच जीती है, दो मैच हारी है, दो मैचेस टाई गए हैं, अट्ठाईस अंकों के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस सिक्सटीन का चल रहा है। एंड जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम अपना जो नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी वो यहाँ पे हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट खेलने वाली है। एंड नंबर दो पे गिर के अब आ चुकी है पुनेरी पलटन की टीम। पुनेरी पलटन की टीम ने सात मैचेस खेले, जिसमें से छह मैच जीती है, एक मैच हारी है, इकतीस अंकों के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस नाइन्टी का चल रहा है। एंड पुनेरी पलटन की टीम आ, साल के पहले दिन एक्शन में देखने को मिल जाएगी। किस टीम के अगेंस्ट मुकाबला होगा? पवन सहरावत की तेलुगु टाइटंस के खिलाफ होने वाला है। एंड नंबर एक की बात की जाए तो नंबर एक पे अब आ चुकी है फजल अत्राचली की गुजरात जायंट्स की टीम। गुजरात जायंट्स की टीम ने नौ मैचेस खेले, जिसमें से छह मैच जीती है, तीन मैच हारी है, तैंतीस पॉइंट्स के साथ इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस ट्वेंटी थ्री का चल रहा है। एंड गुजरात जायंट्स की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी दबंग दिल्ली के अगेंस्ट। तो दो हज़ार चौबीस शुरू होने से पहले अभी पॉइंट्स टेबल पे टॉप पे गुजरात जायंट्स की टीम है एंड वहीं पे बॉटम पे तेलुगु टाइटंस की टीम है। एंड uh, आप सभी को again happy new year and दो हज़ार चौबीस स्टार्ट हो रहा है pro kabaddi का दो हज़ार चौबीस अब हम कह सकते हैं। एंड पहले दिन को बहुत ही दो धमाकेदार मैचेस होने वाले। दिन का पहला मुकाबला होगा तेलुगु टाइटंस बनाम पुनेरी पलटन के बीच में एंड दूसरा मुकाबला प्रदीप नरवाल अगेन हमें पटना पायरेट्स के अगेंस्ट देखने को मिल जाएंगे कल के दिन के दूसरे मुकाबले में, जो कि मैच नंबर बावन होगा। अब आपको क्या लगता है दोनों मैचेस कौन सी टीम जीत सकती है, आपकी क्या प्रेडिक्शन होने वाले, कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड ये दोनों मैचेस के आपने प्रीव्यू नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे आज के दिन का पहला मुकाबला का प्रीव्यू एंड राइट साइड पे आज के दिन का दूसरा मुकाबला का प्रीव्यू आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.